नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका Antra Creations के एक और नए वीडियो में। मेरे पास ये दो सूप काफी समय से रखे हुए थे जो मैंने किसी काम से खरीदे थे, पर उसके बाद ये मेरे किसी काम नहीं आए, तो मैंने इन्हें संभाल कर रखा था, जिस वजह से ये नए जैसे लग रहे हैं। तो मैंने सोचा इनका यूज क्रिएटिविटी में किया जाए और कम से कम बजट में कुछ होम डेकोर का बनाया जाए। यहाँ पर मेरे पास ये होममेड क्ले का पेस्ट है जिसे मैंने अपनी किसी पिछली वीडियो में बनाया था। ये थोड़ा ज्यादा बन गया था जिस वजह से ये बच गया था, तो इसका यूज मैं यहाँ पर कर रही हूँ। सबसे पहले मैं इस पेस्ट को ब्रश की हेल्प से पूरे सूप पर लगा दूंगी, जिससे इसका सरफेस थोड़ा इवन हो जाए। इसके कॉर्नर को भी मैं क्ले से फिल कर दूंगी। सारा काम हो जाए तो मैं इसे सूखने के लिए अच्छे से रख दूंगी। सूखने के बाद बारी आती है इसे कलर करने की। तो यहाँ पर मैं अपने वॉल पेंट में येलो स्टेनर मिलाकर इस पूरे सूप को येलो कलर कर लूंगी। मैं अपने D I Y में किस तरह के और कौन कौन से कलर का यूज करती हूँ, इन सभी की जानकारी मैंने अपने पिछले वीडियो में दी थी, तो उन सभी का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जरूर चेक कीजिएगा। कलर सूखने के बाद मैंने इसके ऊपर एक सुंदर सी पिक्चर ड्रॉ कर ली है, जिसके ऊपर मैं अब आगे का काम करूंगी। इस पिक्चर को थ्री डी लुक देने के लिए मैं इसके ऊपर इस होममेड क्ले का यूज करूंगी। मुझे डिजाइन के जिस हिस्से को थ्री डी लुक देना है, मैं यहाँ इसका यूज करूंगी। यहाँ पर मैं आप सबको एक बात बता दूं कि ये क्राफ्ट पहले मैं वॉल पुट्टी से बनाने वाली थी। जैसा कि आपने अक्सर मुझे वॉल पुट्टी का यूज अपने वीडियो में करते देखा होगा, पर मेरा ये होममेड पेपर क्ले काफी ज्यादा मात्रा में बच गया था, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके साथ ही कुछ एक्सपेरिमेंट किया जाए। लेकिन इसे बनाने के बाद जब ये सूखने लगा तो ये धीरे धीरे अपनी जगह से उखड़ने लगा, तो मुझे लगा कि मेरा एक्सपेरिमेंट फेल ना हो जाए कहीं, तो पर इसका जुगाड़ भी मैंने निकाल लिया है। ये जैसे जैसे सूख रहा था और अपनी जगह से निकल रहा था, तो मैंने इन सारे हिस्सों को फेविकोल से चिपका लिया।
फिर उसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा वेट रखकर इसे इसी तरह सूखने के लिए रख देना है। तो पूरी तरह से सूखने के बाद अब ये तैयार है कलर करने के लिए। सबसे पहले मैं इसमें व्हाइट कलर का बेस कर लूंगी। तो अब मैं इसमें यहाँ फेविक्रिल के नियॉन कलर किट का इस्तेमाल करने वाली हूँ। अब इसमें छोटी छोटी डिटेलिंग और डिजाइन्स बनाकर इसे और भी अट्रैक्टिव बना लूंगी। अब लास्ट में इसमें शाइन के लिए वार्निश भी कर लेना है। तो यहाँ पर ये सुंदर सा मेरा वॉल हैंगिंग बनकर तैयार है। तो जो सूप काफी समय से मेरे स्टोर में यूं ही पड़ा हुआ था, आज मैंने अपनी थोड़ी सी क्रिएटिविटी से इसको इतना सुंदर लुक दे दिया है और ये बनने के बाद इतना प्यारा लग रहा है, मैं आपको बता नहीं सकती। यहाँ पर हमें इसका थ्री डी लुक अच्छी तरह से दिख नहीं रहा है, बट सामने से देखने पर इसका थ्री डी लुक बहुत ही सुंदर लग रहा है। और यहाँ मैंने इसको अपनी पान की वॉल पर हैंग किया है, तो ग्रीन पत्तों के साथ इसका ब्राइटनेस जो है कितनी खिलकर आ रही है, देखिए आप। तो अब बारी आती है ये दूसरे सूप की। इसे मैं वॉल पुट्टी के पेस्ट से ही कवर करूंगी। पेस्ट सूख जाने के बाद मैंने इसमें एक पिक्चर ड्रॉ कर ली है और सीधा मैं अब इसमें कलर कर लूंगी। फेविक्रिल के ही कलर्स का इस्तेमाल मैं यहाँ कर रही हूँ।
अब मैंने यहाँ पर पुराने कार्डबोर्ड के दो पीस लिए हैं जिनको मैं आपस में जोड़ लूंगी। उसके बाद इनके किनारों को और मजबूत और फिनिशिंग देने के लिए मैंने पेपर टेप से चारों तरफ से इसको चिपका लूंगी। अब मैं इसको और थोड़ी मजबूती देने के लिए वॉल पुट्टी का पेस्ट बना करके एक उसकी मोटी लेयर इसके ऊपर लगा लूंगी। तो सूखने के बाद अब ये भी कलर करने के लिए तैयार है। तो कलर करने से पहले मैं यहाँ इसकी सरफेस को थोड़ा सा और स्मूथ कर लूंगी सैंड पेपर की हेल्प से। अब इसमें कलर हो जाने के बाद मुझे इसे सूप के साथ जोड़ना है, तो उसके लिए मैं इसमें कोई भी थ्रेड का यूज करूंगी। उसमें आप कोई भी मोती बीड्स या कुछ भी ऐसे डाल करके थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे और इन्हें आपस में जोड़ लूंगी। अब यहाँ इसे जोड़ने के लिए मैं यहाँ वॉल पुट्टी का पेस्ट का ही यूज कर रही हूँ और इसकी जगह एमसील का भी यूज कर सकते हैं। और लास्ट में आता है हमारा वार्निश का स्टेप, जिसे हमें बिल्कुल नहीं छोड़ना है। पूरी तरह से तैयार है यहाँ पर मेरा राजस्थानी लुक का प्यारा सा ये वॉल हैंगिंग। तो इसे मैंने अपनी एंट्रेंस वॉल पर हैंग किया है। जो आप देख रहे हैं इसके साथ ये पिकॉक पेंटिंग, ये इसमें और भी ज्यादा चार चांद लगा रही है और नजर ही नहीं हट रही है। कितना खूबसूरत लग रहा है ये। तो दोस्तों, दीपावली भी नजदीक आ रही है और मेरे पास तो ये दो वॉल हैंगिंग बनकर तैयार हैं अपने घर को सजाने के लिए। अगर आपके पास भी ऐसे सूप बेकार पड़े हैं तो आप उनका भी यूज इसी तरह से कर सकते हैं अपनी वॉल को सजाने के लिए। तो दोस्तों, कैसा लगा आप सभी को मेरा आज का वीडियो? उम्मीद है आपको मेरी ये कलाकारी जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट भी जरूर करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।
और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो मिलती हूँ मैं अब आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। नमस्कार।